नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। पांचों राज्यों में चुनाव तारीखों का ऐलान हो चुका है और पांचों राज्यों में विधानसभा चुनाव को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर चुकी है। ऐसे में एक राज्य की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा लिस्ट भारतीय जनता पार्टी या कहें कि आखिरी लिस्ट भी जारी कर चुकी है। यहाँ पर पांचवी लिस्ट मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने जारी कर दिया है, जिसमें सिर्फ दो प्रत्याशियों को इन दो सीटों पर उतारना बाकी है। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के लिए सिर्फ दो सीटें बची हैं। इसी को लेकर बड़ी वजहें सामने आ रही हैं कि आखिरकार भारतीय जनता पार्टी ने इन दो सीटों को क्यों बचा कर रखा। दरअसल आपको ये बता दें कि मध्य प्रदेश में 230 विधानसभा सीटों में से बीजेपी ने 228 सीटों पर प्रत्याशी उतार दी है। बची हुई दो सीटें Vidisha और Guna पर प्रत्याशी कौन होंगे, इसके लिए अभी मंथन जारी है। पार्टी लीडरशिप का दावा है कि जल्द ही नाम तय कर घोषित कर दिए जाएंगे। सबसे खास सीट Vidisha है, जहां मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan भी 2013 के चुनाव में प्रत्याशी रह चुके हैं। Vidisha बीजेपी का अभेद गढ़ कहलाता है, लेकिन 2018 में 46 साल बाद कांग्रेस ने शशांक भार्गव ने बीजेपी के इस मजबूत किले पर कांग्रेस का परचम लहराया। आज ये स्थिति है कि 228 प्रत्याशी घोषित कर चुकी बीजेपी यहां से अपना उम्मीदवार घोषित नहीं कर रही है। वहीं अब ये देखना होगा कि ये कहा जा रहा है कि इस सीट से या तो Jyotiraditya scindia को उतारा जाएगा या किसी दिग्गज नेता को ये सीट दी जाएगी, लेकिन यहाँ पर अभी भी मंथन जारी है। वहीं दूसरी तरफ Guna की बात करें तो Guna विधानसभा सीट पर बीजेपी अभी प्रत्याशी घोषित नहीं कर पाई है। Guna विधानसभा संघ की मजबूत और पारंपरिक सीट मानी जाती है। यहाँ संघ बीजेपी के बीच सीट यहाँ पर नजर आती है। Guna विधानसभा में सिंधिया समर्थक और बीजेपी के पुराने कार्यकर्ता अपनी अपनी दावेदारी कर रहे हैं। पिछली बार यहाँ गोपीलाल जाटव विधायक थे, मगर अब पार्टी इनको यहाँ पर बदलने की सोच रही है। अब देखना होगा कि क्या यहाँ पर इन दो सीटों पर मंथन भारतीय जनता पार्टी करते हुए कोई बड़ा चेहरे का ऐलान कर पाती है। क्या लगता है आपको? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।